अस्सलाम वालेकुम टू ऑल। तो आज हम थ्री टाइप्स ऑफ़ कॉफ़ी बनाकर तैयार करेंगे। विंटर सीज़न में कॉफ़ी हेल्थ वाइज बहुत अच्छी रहती है और ये टेस्ट में भी सबको बहुत ज़्यादा पसंद आती है। बहुत ही टेस्टी, बहुत ही यम्मी, मज़ेदार सी हम तीन किस्म की कॉफ़ी बनाकर तैयार करेंगे। Black Coffee बनाकर तैयार करेंगे, Hot Coffee बनाकर तैयार करेंगे और हम आइस कॉफ़ी भी बनाकर तैयार करेंगे। ये तीनों ही कॉफ़ी बनाने में बहुत ज़्यादा आसान है, लेकिन टेस्ट में एकदम डिफरेंट, बहुत ही यम्मी, बहुत ही मज़ेदार बनकर तैयार होती है। आप मॉर्निंग में या फिर आफ्टरनून में या फिर इवनिंग में अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ये कॉफ़ी बनाकर तैयार करिए। बहुत ही आसान और सिंपल वे में बनाकर तैयार करेंगे। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम Hot Coffee बनाकर तैयार करेंगे, जिसके लिए एक सॉसपैन रख लेंगे गैस पर, जिसमें हम एक कप दूध ऐड करेंगे। दूध में हम टेस्ट के अकॉर्डिंग चीनी ऐड करने वाले हैं। मैंने दो चम्मच चीनी ऐड की है एक कप कॉफ़ी के लिए, Hot Coffee के लिए। अब हम दूध को अच्छी तरह से बॉईल होने देंगे, जिसके लिए हाई फ्लेम पर दो से तीन मिनट लगेंगे। तो लीजिए, दूध को रखे हुए करीब दो मिनट हो चुके हैं। अच्छी तरह से ये एक बॉईल आना स्टार्ट हो चुका है। अब हम गैस के फ्लेम को मीडियम कर लेंगे। अब हम क्या करेंगे कि इसमें कॉफ़ी ऐड करेंगे। कौन सी भी कॉफ़ी आप इसमें ऐड कर सकते हैं। कॉफ़ी पाउडर मैंने इसमें डेढ़ चम्मच कॉफ़ी पाउडर ऐड किया है। अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे, मिला लेंगे अच्छी तरह से कॉफ़ी को दूध में। अब हम क्या करेंगे कि एक मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर पका लेंगे ताकि दूध में अच्छी तरह से कॉफ़ी का टेस्ट आ जाए और कॉफ़ी हमारी अच्छी तरह से पक जाए। अब हम गैस के फ्लेम को ऑफ़ कर लेंगे। लीजिए, हमारी ज़बरदस्त ये Hot Coffee बनकर रेडी हो चुकी है। गर्मा गर्म सर्व करें। मॉर्निंग में विंटर सीज़न में ये बहुत यमी लगती है, बहुत टेस्टी लगती है। गरम गरम बिस्किट के साथ ब्रेकफास्ट के टाइम पे गर्मा गर्म कॉफ़ी रेडी है सर्व करने के लिए। तो देखा आपने कितना आसान और सिंपल वे में सिर्फ दो से तीन इंग्रेडिएंट्स के साथ हमने ज़बरदस्त ये Hot Coffee बनाकर रेडी कर ली है। आप भी जल्द से जल्द बनाकर रेडी करें और इंजॉय करें। Hot Coffee के साथ साथ हम Black Coffee भी बनाना सीखेंगे। तो चलिए Black Coffee बनाकर तैयार करते हैं, जिसके लिए एक सॉसपैन में हम एक कप पानी अच्छी तरह से बॉईल कर लेंगे। पानी अच्छी तरह से बॉईल होने के बाद हम क्या करेंगे कि एक चम्मच कॉफ़ी ले लेंगे, कॉफ़ी पाउडर, जिसको हम एक कप में डाल लेंगे। अब गर्मा गर्म पानी हम इसके ऊपर से डाल देंगे। देखिए इस तरह से अच्छी तरह से इसको मिक्स कर लेंगे, मिला लेंगे। देखा आपने, सिर्फ दो स्टेप में हमारी Black Coffee बनकर रेडी हो चुकी है। बहुत ही आसान और बहुत ही सिंपल वे में, बहुत ही लेकिन टेस्ट में बहुत मज़ेदार और हेल्थ वाइज बहुत अच्छी होती है ये। आप भी जल्द से जल्द घर पर बनाकर रेडी करें और सबको सर्व करें और विंटर सीज़न को एंजॉय करें। तो ज़बरदस्त ही हमारी दो कॉफ़ी बनकर रेडी हो चुकी है। तो चलिए अब हम कॉफ़ी बनाकर तैयार करते हैं। Cold coffee बहुत ही यमी, बहुत ही टेस्टी, बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली कॉफ़ी है। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम एक बॉल ले लेंगे, जिसमें हम दो चम्मच कॉफ़ी ले लेंगे। कोई भी आपके टेस्ट के अकॉर्डिंग कॉफ़ी पाउडर आप यूज़ कर सकते हैं। दो चम्मच हम कॉफ़ी पाउडर ले लेंगे एक बॉल में। अब हम क्या करेंगे, सेम क्वांटिटी में दो चम्मच हम इसमें चीनी ऐड करेंगे। टेस्ट के अकॉर्डिंग अगर बच्चों के लिए बना रहे हैं तो एक चम्मच और ऐड कर सकते हैं। मैंने तीन चम्मच चीनी का यूज़ किया है। अच्छी तरह से एक हल्का सा मिक्स कर देंगे, एक बार मिला लेंगे। इसमें अब हम क्या करेंगे कि बॉईल किया हुआ पानी ऐड करेंगे। देखिए गरम गरम पानी ऐड करना होता है। तीन चम्मच हम इसमें पानी ऐड करेंगे। अब हम क्या करेंगे, एक विस्कर की मदद से अच्छी तरह से दो से तीन मिनट के लिए अच्छी तरह से इसको विक्स कर लेंगे। अगर विस्कर अवेलेबल ना हो तो आप इसकी जगह फोक का भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन चार से पाँच मिनट के लिए फोक से अच्छी तरह से विस्क करना होगा। देखिए अच्छी तरह से हम विस्क करना स्टार्ट कर चुके हैं। करीब एक मिनट विस्क करने के बाद इस तरह से इसका टेक्सचर होगा। तो लीजिए, करीब दो से तीन मिनट हमने अच्छी तरह से विस्क कर लिया है। अच्छी तरह से हमारी कॉफ़ी बनकर रेडी हो चुकी है। इस तरह से इसका टेक्सचर होना चाहिए। अब हम उसको सर्व करने के प्रोसेस की तरफ चलते हैं। एक ग्लास ले लेंगे हम, इसमें ढेर सारा हम इसमें आइस ऐड करने वाले हैं। चूँकि हम इसको Cold coffee बनाकर तैयार करने वाले हैं तो ढेर सारा आइस लगेगा। तो हमने ग्लास फुल आइस ले लिया है। अब हमने जो कॉफ़ी प्रिपेयर की थी, कॉफ़ी रेडी की थी, उसको उसके ऊपर से डाल देंगे। कॉफ़ी ऐड करने के बाद अब हम इसमें चिल्ड मिल्क ऐड करेंगे। ठंडा ठंडा हम इसके अंदर दूध ऐड करेंगे। बहुत ही यम्मी, बहुत ही ज़बरदस्त सा इसका टेक्सचर बनकर रेडी होगा। हल्का सा मिक्स करेंगे हम इसको। देखिए ज़बरदस्त सा यम्मी सा, बहुत ही कितना फ्लेवरफुल हमारी कॉफ़ी बनकर रेडी हो चुकी है। बहुत ही टेस्टी और बहुत ही यम्मी लगती है ये। मीठी मीठी सी, मज़ेदार सी हमारी कॉफ़ी बनकर रेडी हो चुकी है Cold coffee. कोई भी मौसम हो, गर्मा हो या फिर विंटर हो, आप इस कॉफ़ी को इंजॉय कर सकते हैं। ये टेस्ट में बहुत यम्मी बनकर तैयार होती है। मेहमान आए तो आप ये बनाकर उनको सर्व करें, बहुत तारीफ़ होगी। आई होप कि आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी होगी, तो आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें और मुझे फ़ीडबैक ज़रूर दें। अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी है तो आप मेरे वीडियोस को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। मिलते हैं अगली ज़बरदस्त सी रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़ एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग।